हेलो दोस्तों, मैं सौरभ हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार the solution institute पे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं भाई यहाँ से जो हमारा बार्क का एग्जाम आने वाला है उसके लिए हम लोग फिटर की एमसीक्यू जो हमारी क्लास चल रही थी उसकी आज जो है हमारी क्लास नंबर है सोलह, ठीक है। पंद्रह क्लास जो है हमारी हो चुकी हैं, आज जो है हमारी क्लास सोलह। जिन्होंने पीछे की पंद्रह क्लासेस नहीं देखी है वो प्लेलिस्ट पे जाके देख लेंगे और उन सभी क्लास का जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो आप सभी लोग टेलीग्राम भाई ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ठीक है भाई। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें। तो चलिए आज की क्लास के बारे में हम लोग बात करते हैं। जो हमारे पास क्या है, फिटर का एमसीक्यू है और यहाँ पे हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं, यानी जो हमारे पास इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं, पीवाईक्यूज होते हैं, वो क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे करते हैं, ठीक है भाई। तो सभी लोग हमारे साथ जुड़ जाएंगे और अपनी तैयारी को सही ढंग से बढ़ाते रहेंगे। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं आज क्लास नंबर सोलह के <clears throat> पहले क्वेश्चन, ठीक है भाई। बोलो, क्लास नंबर जो है हमारे पास सोलह, इसका जो है हमारे पास पहला क्वेश्चन, इसका आंसर सभी लोग बताओ। बोलो भाई, ठीक है, क्या होगा इसका आंसर? आपके पास क्वेश्चन क्या है, नाई है ना, क्या है हमारे पास, नाइट्राइडीकरण प्रक्रिया में सतह को किससे संबंधित किया जाता है? बताओ जल्दी से भाई, किससे जो है संबंधित किया जाता है ये आपको बताना है। सभी लोग अपने मन में क्वेश्चन जो है क्वेश्चन का आंसर कर लिया करो, ठीक है। नाइट्राइडीकरण प्रक्रिया में सतह को किससे संबंधित किया जाता है? तो आप क्या बोलोगे भाई, नाइट्रोजन। क्या बोलोगे आप, किससे? नाइट्रोजन से संबंधित किया जाता है नाइट्राइडीकरण में। सतह को किससे संबंधित किया जाता है? तो आप बोलोगे कि भाई जो है हमारे पास नाइट्रोजन से संबंधित किया जाता है। ये क्लास के पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पे जुड़ जाना भाई, ठीक है, टेलीग्राम, और टेलीग्राम का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जुड़ जाना। पहले क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन, ठीक है। आगे आ जाओ दूसरे नंबर पे, साइनाइडीकरण और नाइट्राइडीकरण किसकी दो विधियां हैं, बता दो जल्दी से। साइनाइडीकरण और नाइट्राइडीकरण किसकी दो विधियां हैं, बोलो। मृदुलीकरण यानी टेम्परिंग, या फिर केस हार्डनिंग, या फिर नाइट्राइडिंग, या फिर हार्डनिंग, किसमें से कौन सा ऑप्शन चाहिए जिसमें से दोनों प्रक्रिया आपकी आती हैं? तो आप बताओगे कि भाई जो हमारे पास केस हार्डनिंग होती है, यानी केस जो दृढ़ीकरण होता है जिसे आप केस हार्डनिंग बोलोगे, इसमें ये दोनों प्रक्रियाएं आती हैं। बोलो भाई, बात आप समझ गए कि नहीं? इसमें क्या होगा, इसमें ये दोनों प्रक्रियाएं जो हमारे पास साइनाइडीकरण और जो नाइट्राइडीकरण होता है, ये कहाँ पे आती हैं? ये हमारी आ जाती है केस हार्डनिंग पे। कहाँ पे आ जाती है भाई? केस हार्डनिंग पे, ठीक है। चलते हैं आगे के क्वेश्चन पे। आगे का क्वेश्चन आपके सामने है, यदि इस्पात में कार्बन की मात्रा बढ़ जाती है तो इसकी बताओ, अगर कार्बन में जो है, अगर यदि इस्पात में कार्बन की मात्रा बढ़ जाए तो बोलो क्या होगा? वो तन्य हो जाएगा या आघात वर्धनीयता या शक्ति बढ़ जाएगी या कठोरीकरण उसका बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तो आप बोलोगे मेरे भाई कि उसमें क्या हो जाएगी? कठोरता बढ़ जाती है। क्या हो जाती है? कठोरता जो होती है वो बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है मेरे भाई? कठोरता बढ़ जाती है। बोलो बात समझ गए कि नहीं? किसी में है, जाहिर सी बात है कार्बन की मात्रा बढ़ती है तो कठोरता जो है बढ़ जाती है। अगला आ जाओ भाई, चौथे नंबर पे आ जाओ। चौथे नंबर पे क्या है? गैल्वेनाइजिंग में धातुई परत यानी कोटिंग किसकी की जाती है? क्या है? गैल्वेनाइजिंग में धातुई परत यानी कि कोटिंग जिसे आप बोलते हो तो किसकी की जाती है ये आपको बताना है। एल्यूमिनियम से या जस्ते से या टिन से या फिर क्रोमियम से, किससे की जाती है भाई ये आपको बताना है। आप सभी लोग अपने मन पे आंसर करते रहो जिससे आपको पता चलेगा आप कितना सही तैयारी किए हो, है ना। तो आप क्या बोलोगे भाई इसमें कि भाई हम लोग जिंक यानी कि जस्ते से करते हैं। किससे करते हैं? जिंक से करते हैं। आंसर नंबर आपका क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा कि हम लोग क्या है गैल्वेनाइजिंग में जो धातुई परत यानी कि जो हम लोग क्या करते हैं उसकी जो हम लोग क्या करते हैं कोटिंग करते हैं, वो हम लोग किससे करते हैं? वो हम लोग करते हैं जस्ते से यानी कि जिंक से। बात समझ गए आप? चलो आ जाओ हमारे पास पांचवें नंबर की तरफ, ठीक है। पांचवें नंबर पे आ जाओ। उष्मा उपचार का उद्देश्य क्या होता है? जो हम लोग हीट ट्रीटमेंट करते हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं हीट ट्रीटमेंट यानी कि उष्मा उपचार का उद्देश्य क्या होता है ये सभी लोग आप बताओ। इसे क्या बोलते हो? हीट ट्रीटमेंट। क्या बोलते हो मेरे भाई? इसे आप बोलते हो हीट ट्रीटमेंट। तो इसका आंसर आप सभी को बताना है, आप सभी लोग इसका आंसर जल्दी से बता दोगे, ठीक है भाई। सभी लोग पढ़ने लिखने वाले बालक हैं, बताओ जल्दी से किसके लिए करेंगे? मशीनता को कम करना या धातु को नरम करना, तप्त एवं अतप्त रूपण के दौरान पदार्थ में उत्पन्न प्रतिबल को खत्म करना, या फिर तप्त एवं अतप्त रूपण के दौरान पदार्थ में उत्पन्न प्रतिबल को खत्म करना और धातु को नरम करना। बोलो क्या सही होगा? तो आप बोलोगे कि हम लोग प्रतिबल को खत्म करना और धातु को भी नरम करना, ये दोनों चीजें होती हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा कि भाई जो उष्मा का उद्देश्य होता है हीट ट्रीटमेंट का, जो हमारे पास क्या होता है, जो उसका मेन काम होता है वो क्या होता है कि तप्त एवं जो है क्या है अतप्त रूपण में प्रतिबल को खप्त क्या करना, खत्म करना और धातुओं को नरम बनाना। ठीक है भाई, चलो आगे आ जाओ। नाइट्राइडिंग एक प्रक्रिया है, बोलो क्या है? केस हार्डनिंग है या उष्मा उपचार अलीनिंग, ये तो आप एक बार कर चुके हो, है ना। अभी आपको बताया गया था कि ये कैसी है, केस हार्डनिंग प्रक्रिया है, है ना। पहले ही क्वेश्चन में शायद था, पहले या दूसरे में केस हार्डनिंग। ठीक है, आ जाओ। कार्बन इस्पात की ऊपरी सतह को कठोर करने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे, बताओ जल्दी से भाई मेरे, जल्दी से आप बता दो कि इसको क्या कहोगे आप।
बोलो, कार्बन इस्पात की ऊपरी सतह को कठोर करने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे? तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे पृष्ठ कठोरन, यानी कि केस हार्डनिंग बोलोगे। क्या कहोगे? केस हार्डनिंग। क्या कहोगे? Case hardening. कार्बन इस्पात की ऊपरी सतह को हार्ड करने की यानी कठोर करने की प्रक्रिया, या आप इसे हार्ड करने की प्रक्रिया भी बोल सकते हो, या कठोर करने की प्रक्रिया जो होती है उसे केस हार्डनिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे मेरे भाई? उसे आप लोग बोलोगे केस हार्डनिंग। ठीक है, चलो आ जाओ आठवें नंबर पे। तो आठवें नंबर पे क्या है? एक घटक के केवल सतह को कठोर प्रदान करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? देखो सतह को केवल कठोर करने की जहां भी बात करेगा वो हमारे पास क्या होगी? केस हार्डनिंग ही होगी। जैसा कि आपने पीछे के क्वेश्चन में भी देखा, ऊपरी सतह को कठोर करने के लिए पृष्ठ कठोरन यानी केस हार्डनिंग। यहाँ पे भी हमसे बोला था कि भाई सतह को कठोर करने के लिए, तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा? केस हार्डनिंग हो जाएगा। और जो पीछे भी बोला था सतह को करने के लिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? केस हार्डनिंग हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ नौवें नंबर पे, निम्नलिखित में से कौन सा पृष्ठीय कठोरण प्रक्रिया नहीं है? पृष्ठीय कठोरण प्रक्रिया नहीं है, बताओ जल्दी से। पृष्ठ यानी वही ऊपरी सतह कौन सी है जिनमें से वो प्रक्रिया नहीं है, आप लोग जल्दी से बताओ। ठीक है, आवरण कठोरण है ना, पृष्ठ का हो कोई भी हो, अंदर का हो या बाहर का हो, केस हार्डनिंग या फिर है ना नाइट्राइडिंग या फिर प्रेरण, ये तीनों चीजें तो हैं, ठीक है, लेकिन ये जो समन है ना क्वेंचिंग, ये यहाँ पे नहीं आता है, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्या कि पृष्ठीय कठोरण प्रक्रिया नहीं है। यहाँ जो तीनों दी गई हैं ये तीनों कहीं ना कहीं से पृष्ठीय क्या है, पृष्ठीय कठोरण प्रक्रियाएं हैं, जिससे आप क्या करते हो, जो ऊपर का है आपका केस हार्डनिंग, इससे आप ऊपरी सतह कठोर करते हो, है ना। और भी जो पृष्ठीय प्रक्रियाएं होती हैं आप इन दोनों से करते हो, लेकिन ये जो हमारे पास क्वेंचिंग होती है यानी जो समन होता है, इससे कोई कठोरीकरण यानी कोई पृष्ठीय कठोरण नहीं करते हैं, तो ये सही हो जाएगा। आ जाओ, मृदु इस्पात में निर्मित किसी हिस्से के बाह्य पृष्ठ को द्वारा कठोरीकृत किया जाता है। बाह्य पृष्ठ को किसके द्वारा कठोरीकृत किया जाता है ये आप सभी को बताना है। तो सीधी सी बात है भाई, हमसे क्या बोला है, बाह्य पृष्ठ, तो सीधी सी बात आ जाएगी हमारी केस हार्डनिंग पे। बहुत ही सिंपल है, ठीक है, ये हीट ट्रीटमेंट के जो है क्वेश्चन है आप, ठीक है, इसको समझ जाना, ठीक है मेरे भाई। तो बाह्य पृष्ठ को जब भी बोले आप बोल दोगे कि केस हार्डनिंग हो जाएगा सर, ठीक है। आ जाओ, नाइट्राइडिंग प्रक्रिया के लिए कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है, अब बताओ इनमें से, बोलो, अमोनिया या फिर ऑक्सीजन, एसिटिलीन या हाइड्रोजन, किस गैस का प्रयोग करोगे आप नाइट्राइडिंग करने के लिए? जल्दी से बता दो कि आप किस गैस का प्रयोग करोगे नाइट्राइडिंग के लिए। तो आप किस गैस का प्रयोग करोगे मेरे भाई? गैस जो होगी आपके पास वो होगी अमोनिया का प्रयोग करोगे। किसका प्रयोग करोगे? अमोनिया का प्रयोग करोगे, ये याद रखना। किसके लिए? नाइट्राइडिंग प्रक्रिया में गैस के लिए गैस कौन सी प्रयोग होगी? वो प्रयोग होगी अमोनिया। कौन सी गैस? अमोनिया गैस प्रयोग होगी। आ जाओ, प्रक्रिया द्वारा माइल्ड स्टील की केस हार्डनिंग की जाती है। किस प्रक्रिया के द्वारा? तो आप बोलोगे नाइट्राइडिंग के द्वारा जो है उसकी केस हार्डनिंग की जाती है। किसके द्वारा? नाइट्राइडिंग के द्वारा जो है इसकी केस हार्डनिंग की जाती है। ठीक है मेरे भाई, बोलो जल्दी से, किसके द्वारा? नाइट्राइडिंग के द्वारा जो होता है हमारे पास प्रक्रिया द्वारा माइल्ड स्टील की केस हार्डनिंग की जाती है। बोलो बात आप समझ गए, बारहवें नंबर तक सभी को सभी कुछ क्लियर है। ठीक है, आगे बात करते हैं तेरहवें नंबर पे, इस्पात का आवरण दृढ़ीकरण, है ना। इस्पात का आवरण यानी कि जो दृढ़ीकरण होता है वो क्या होता है? इस्पात को गर्म करने पर इसके क्रांतिक तापमान के ऊपर कार्बन तथा नाइट्रोजन के प्रसरण का संतृप्तिकरण करता है। ठीक है, ये ऑप्शन आपका यहाँ पे सही होगा कि क्या करता है, क्रांतिक तापमान के ऊपर कार्बन तथा नाइट्रोजन के प्रसरण का संतृप्तिकरण करता है, जो हमारे क्या होता है, जो दृढ़ीकरण होता है। क्या होता है? आवरण का जो हमारे पास क्या होता है, इस्पात क्या आवरण जो द्रवीकरण होता है वो क्या करता है कि क्रांतिक तापमान के ऊपर जो कार्बन तथा नाइट्रोजन के प्रसरण का संतृप्तिकरण करता है। बात आप समझ गए भाई? चलो ये बात आप समझ गए। आ जाओ, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया को, ठीक है, क्या था भाई क्वेश्चन यहाँ पे, ठीक है एक सेकेंड इसको देखो, इसमें क्या होगा, इसमें आपका सी नंबर नहीं होगा मेरे भाई, इसमें क्या होगा, दृढ़ीकरण उचित तापमान, है ना, डिफिनीशन पूछा है आपका, ये हो जाएगा बी नंबर। उचित तापीय उपचार द्वारा इस्पात के ऊपर तथा इस्पात की सतह का या आवरण पर दृढ़ीकरण है। ठीक है, ये आप इस, इस्पात का आवरण दृढ़ीकरण क्या होता है वो आपसे पूछा है, तो आप बता दोगे कि इस्पात का दृढ़ीकरण क्या होता है, वो यहाँ पे डिफिनीशन आपको दी गई है, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, इसको सही कर लेना भाई। निम्न में से कौन सी प्रक्रिया को केस हार्डनिंग कहते हैं? बोलो जल्दी से, इनमें से कौन सी प्रक्रिया को केस हार्डनिंग कहोगे, जो आपके पास चौदह नंबर पे क्वेश्चन है, किस प्रक्रिया को केस हार्डनिंग कहोगे? बोलो भाई जल्दी से, किस प्रक्रिया को केस हार्डनिंग कहोगे? तो आप बोलोगे कि जो हमारे पास कार्बोराइजिंग है इसे हम लोग बोलेंगे केस हार्डनिंग बोलेंगे। ठीक है मेरे भाई, क्या बोलेंगे, इस प्रक्रिया को केस हार्डनिंग बोलेंगे। आ जाओ आगे, एनीलिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? पंद्रहवें नंबर पे एनीलिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो आप बोलोगे स्टील को नरम करना। क्या होता है? स्टील को नरम करना। एनीलिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? स्टील को नरम करना होता है। बात आप समझ रहे हो? तो क्या हो जाएगा, स्टील को नरम करना। आगे आ जाओ सोलह नंबर पे, हार्डनिंग के उद्देश्य। बोलो हार्डनिंग के उद्देश्य क्या होते हैं? घिसाव प्रतिरोधी के लिए उच्च कठोरता करना, या आंतरिक प्रतिबल उत्पन्न करना, या स्टील को मुलायम बनाना, या भंगुरता को बढ़ाना। ये तीनों तो यहाँ पे नहीं होने वाले हैं, ये तीनों तो गलत हैं, और ये डी नंबर आपका यहाँ पे सही होगा कि घिसाव प्रतिरोध के लिए उच्च कठोरता करना। क्या करना? हार्डनिंग का, हार्डनिंग जो होता है, हार्डनिंग का उद्देश्य यही होता है कि उसको कठोर बनाना। क्या बनाना? कोई भी धातु है उसको कठोर बनाना। ठीक है, आगे आ जाओ। निम्न कार्बन इस्पात पर कठोर सतह प्राप्त करने के लिए निम्न में से कौन सी विधि है? कार्बन इस्पात पर कठोर सतह प्राप्त करने के लिए कौन सी विधि है? तो आप बोलोगे कार्बोराइजिंग। क्या बोलोगे? आप बोलोगे कि भाई हमारे पास जो है वो कौन सी विधि है? कार्बोराइजिंग की विधि है, जिसके द्वारा हम क्या करेंगे? कार्बन इस्पात पर कठोर सतह प्राप्त करेंगे। क्या करेंगे? कार्बन इस्पात पर जो है कठोर सतह प्राप्त करेंगे। बात समझ में आ गई? ठीक है, आ जाओ आगे। कार्य की वजह से उत्पन्न आंतरिक दोष या तनाव को दूर करने की प्रक्रिया को निम्नलिखित में किस शब्द द्वारा व्यक्त करोगे आप? बोलो जल्दी से, किसके द्वारा व्यक्त करोगे? आंतरिक दोष या तनाव को दूर करने की प्रक्रिया किस शब्दों के द्वारा व्यक्त करोगे? तो आप बोलोगे कि नॉर्मलाइजिंग यानी कि सामान्यीकरण के द्वारा। किसके द्वारा? नॉर्मलाइजिंग यानी कि सामान्यीकरण के द्वारा हम लोग उसको दूर करते हैं। बोलो बात समझ में आ गई? चलो उन्नीसवां नंबर, धातु को काटते समय अचानक लोड को प्रतिरोध करने की सामग्री के गुण को क्या कहते हैं? बोलो भाई जल्दी से। धातु को काटते समय अचानक लोड को प्रतिरोध करने की सामग्री के लोड को प्रतिरोध करने की जो गुण होता है उस पे, तो उसको सामग्री के किस गुण के नाम से जानते हैं? बोलो। प्रतिरोध को लोड बताएगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा? उसका चीमड़पन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चीमड़पन। क्या? चीमड़पन। तो आप क्या बोलोगे कि सामग्री के चीमड़पन यहाँ पे आप बोलोगे, ठीक है, चीमड़पन गुण को कहते हैं। क्या कहते हैं? चीमड़पन का जो गुण होता है उसे आप लोग यहाँ पे बोलते हो। बोलो बात समझ में आई क्या? आगे आ जाओ। ठीक है, बीसवें नंबर पे केस हार्डनिंग। केस हार्डनिंग कहाँ पे की जाती है? आप बोलोगे मृदु इस्पात पर की जाती है, माइल्ड स्टील पर की जाती है, यानी कि एमएस। ठीक है, माइल्ड स्टील एमएस फ्लैट, जो आपको बेसिकली आईटीआई कॉलेज में जब आप पढ़ते हो तो आपको प्रैक्टिकल के लिए जो लोहा दिया जाता है वो क्या होता है? माइल्ड स्टील होता है। तभी उसको आप क्या लिखते हो ड्राइंग पे? एमएस फ्लैट, इस तरीके से आप लिखते हो। क्या लिखते हो? एमएस फ्लैट, है ना, टेन बाई टेन या जिस साइज का होता है वो आप लिखते हो कॉलेज की ड्राइंग पे। तो वो क्या होता है? बेसिकली मृदु इस्पात ही होता है, माइल्ड स्टील ही होता है। तो केस हार्डनिंग की प्रक्रिया किस धातु पर की जाती है? केस हार्डनिंग जो होती है माइल्ड स्टील पर। किस पे? माइल्ड स्टील पर की जाती है। आ जाओ आगे इक्कीस नंबर, काफी लंबा क्वेश्चन है, इसको पढ़ो।
कठोरीकरण प्रक्रिया के दौरान हाइपो यूटेक्टॉइड स्टील को उच्च क्रांतिक तापमान के ऊपर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तथा फिर ठंडा किया जाता है। ठीक है, तो इसको आपको बताना है कि अचल वायु में या अचानक उचित शीतलन माध्यम में या फिर फर्नेस में धीरे धीरे या कक्ष के तापमान पर धीरे धीरे और समान रूप से। बोलो क्या होगा इसका आंसर। ठीक है, तो आप बोलोगे कि इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा, अचानक उचित शीतलन माध्यम में। क्या होगा, अचानक उचित शीतलन माध्यम में, ये इसका सही होगा, है ना। पहले तो इसे 30 से 50 डिग्री तक गर्म किया जाएगा। क्या किया जाएगा, 30 से जो है 50 डिग्री तक गर्म किया जाएगा तथा फिर ठंडा किया जाएगा कहाँ पे, अचानक उचित शीतलन माध्यम में। कहाँ पे, अचानक शीतलन माध्यम में क्या करेंगे, उसको ठंडा करेंगे। बोलो बात आपको समझ में आई कि नहीं आई। ठीक है, ठीक है मेरे भाई, कि कठोरीकरण प्रक्रिया के दौरान जो आपके पास हाइपो यूटेक्टॉइड जो स्टील होगी उसको उच्च तापमान पर, उच्च क्रांतिक तापमान पर 30 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करेंगे, उसके बाद अचानक उसे शीतलन, उचित शीतलन माध्यम में ले जाएंगे। ठीक है, चलो आ जाओ आगे। इसको आपको मिलाना है। क्या आपको क्वेश्चन सही से दिख रहा होगा भाई, है ना, क्वेश्चन शायद आपको सही से दिखे, है ना, अगर पीडीएफ आपको मिलेगा तो सही से दिखेगा। ठीक है भाई, बोलो जल्दी से, इसमें क्या करोगे, है ना। तो इसमें जो पहला होगा वो डी होगा, पहला जो मैच होगा वो आपका सी से होगा, दूसरा जो होगा वो आपका डी से होगा, तीसरा जो होगा वो आपका बी से होगा और चौथा जो होगा वो आपका ए से मैच होगा। इस तरीके से आप इसको मिलाओगे। पहला जो होगा भारी पार्टों को, पार्टों की सरफेस हार्डनिंग के लिए क्या उपयुक्त किया जाता है, तो आप बोलोगे फ्लेम हार्डनिंग उपयोग की जाती है। क्या उपयोग की जाती है, आप बोलोगे मेरे भाई कि फ्लेम हार्डनिंग। ठीक है, क्या बोलोगे, फ्लेम हार्डनिंग का उपयोग किया जाता है। उसके बाद लो कार्बन स्टील की बाहरी सतह में कार्बन की मात्रा बढ़ाई जाती है, तो आप क्या बोलोगे कि भाई कार्बोराइजिंग। क्या बोलते हैं, कार्बोराइजिंग। इसी तरीके से इनको सभी को आप मैच करोगे, पहले वाले को आप मैच करोगे इस सी वाले से, ठीक है, दूसरे वाले को मैच करोगे इस डी वाले से, और तीसरे वाले को मैच करोगे आप इस बी वाले से, और जो लास्ट वाला है इसे आप घुमा के ले जाओगे ए वाले पे। इस तरीके से आपको मैच करना है, इनके सही आंसर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलो तेईस नंबर, केस हार्डनिंग एक विधि है जिसमें क्या होता है, केस हार्डनिंग एक विधि है जिसमें धातु की बाहरी सतह पर, बाहरी सतह हार्ड होती है। बोलो केस हार्डनिंग के एक विधि है जिसमें किस धातु की है जो बाहरी सतह हार्ड की जाती है, कौन सी धातु है इनमें से बताओ। High carbon steel, alloy steel या कास्ट आयरन स्टील, कौन सी धातु होगी? तो आपको पता है कि भाई केस हार्डनिंग जो है वो माइल्ड स्टील पर की जाती है। किस पे की जाती है? माइल्ड स्टील पर की जाती है। आगे आ जाओ, निम्न में से कौन सा पदार्थ कार्बोराइजिंग के लिए प्रयोग नहीं किया जाता है? ये आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ है जो कार्बोराइजिंग के लिए प्रयोग नहीं किया जाता है। तो आप सभी लोग क्या बोलोगे? सोडियम। क्या बोलोगे मेरे भाई? सोडियम। ये ए नंबर पे जो आपको दिख रहा है वो क्या हो जाएगा? सोडियम, जो क्या है कार्बोराइजिंग के लिए प्रयोग नहीं किया जाता है। बात आप समझ गए, वो क्या हो जाएगा? सोडियम हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ आगे। गैस नाइट्राइडिंग में माइल्ड स्टील पार्टी को 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करके खाली स्थान गैस को गर्म पार्ट में प्रवाह किया जाता है। ठीक है, बोलो 500 डिग्री तक गर्म करके अमोनिया गैस को क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे हो जाएगा अमोनिया। क्या हो जाएगा? अमोनिया आ जाएगा यहाँ पे। क्या आ जाएगा? अमोनिया गैस को गर्म पार्ट में प्रवाह किया जाता है। माइल्ड स्टील पार्टी को 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक क्या हो जाएगा? 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करके अमोनिया गैस को गर्म पार्ट में प्रवाह किया जाता है। बात आप समझ गए? ठीक है, आ जाओ। फ्लेम हार्डनिंग की प्रक्रिया, बोलो फ्लेम हार्डनिंग की प्रक्रिया जो होती है किसके बने पदार्थों में की जाती है? किसके बने पार्टी पर की जाती है, किसके बने पदार्थों पर की जाती है? तो आप सिंपल सा बोलोगे कि मीडियम कार्बन स्टील पर। क्या जो फ्लेम हार्डनिंग होगी वो कहाँ पे की जाएगी? मीडियम कार्बन स्टील के बने जो पार्टी होगी उस पे की जाएगी। कहाँ पे? मीडियम कार्बन स्टील की बनी जो पार्टी होगी उस पे हम लोग इसका यूज करेंगे। ठीक है, आगे सत्ताईसवें नंबर का आंसर बताओ। इंडक्शन हार्डनिंग में प्रयुक्त इंडक्शन कॉयल निम्न में से किस धातु की बनी होती है? बोलो कॉयल किस धातु की बनी होती है इंडक्शन वाले पे? इंडक्शन कॉयल निम्न में से किस धातु की बनी होती है? तो आप बोलोगे तांबा की बनी होती है। किसकी बनी होती है? आप बोलोगे कि भाई ये जो है तांबा की बनी होती है। किसकी? तांबा की बनी होती है। बात आप समझ गए, किसकी बनी होती है? तांबा की बनी होती है। आगे इंडक्शन हार्डनिंग धातुओं के पार्ट्स के लिए उपयुक्त है। क्या उपयुक्त है? उपयुक्त है धातुओं के लिए जीरो से तीन और जीरो से सात परसेंट, जीरो पॉइंट थ्री परसेंट और जीरो पॉइंट सेवन परसेंट कार्बन स्टील धातुओं के पार्ट्स के लिए उपयुक्त है। इंडक्शन हार्डनिंग जो है वो जीरो से तीन परसेंट है ना, जीरो पॉइंट तीन परसेंट और जीरो पॉइंट सेवन परसेंट कार्बन स्टील धातुओं के पार्ट्स के लिए उपयुक्त माना जाता है।
आ जाओ उनतीस नंबर पे आ जाओ आप कि सेकेंडरी हार्डनिंग में स्टील की टफनेस बढ़ती है, इस विधि का दूसरा नाम क्या है? बोलो। जिसमें क्या है, स्टील की टफनेस बढ़ती है, उसका दूसरा नाम क्या होता है? टेम्परिंग होता है। आपका सी नंबर सही होगा, ऑप्शन सही कर लेना। इसको अगर आप सी करोगे, इसको अगर डी करोगे तो आपका डी नंबर सही हो जाएगा। ठीक है, क्या सही हो जाएगा? डी नंबर सही हो जाएगा, टेम्परिंग सही हो जाएगा। आगे आ जाओ, तीसवें नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। किस विधि में छोटे आकार की जॉब की हार्डनिंग करना कठिन होता है, क्योंकि इसमें पूरी मोटाई में जॉब हार्ड हो जाती है? बोलो जल्दी से इसका आंसर बताओ। तो आप बोलोगे कि सर यहाँ पे क्या हो जाएगा? फ्लेम हार्डनिंग। क्या हो जाएगा? फ्लेम हार्डनिंग जो है यहाँ पे हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फ्लेम हार्डनिंग हो जाएगा। किस विधि में छोटे आकार में जॉब की हार्डनिंग करना कठिन होता है, क्योंकि इसमें पूरी मोटाई में जॉब हार्ड हो जाती है, तो आप बोलोगे फ्लेम हार्डनिंग में। किसमें? फ्लेम हार्डनिंग में आप बोलोगे। बोलो बात समझ में आ गई क्या? किस पे बोलोगे? फ्लेम हार्डनिंग पे बोलोगे। ठीक है मेरे भाई, बताओ इतनी सी बात आपको समझ में आई? ठीक है, चलो। निम्न में से किस गैस का प्रयोग कार्बोराइजिंग के लिए नहीं किया जाता है? निम्न में से किस गैस का प्रयोग कार्बोराइजिंग के लिए नहीं किया जाता है? तो आप बताओगे कि एलपीजी का गैस का प्रयोग नहीं करेंगे, नहीं तो तो आग लग जाएगी। एलपीजी गैस का प्रयोग नहीं करते हैं। आगे, नाइट्रिंग विधि में NH3 गैस गुजारी जाती है जब तापमान इसका कितना होता है? जब तापमान इसका 500 से 560 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नाइट्राइडिंग विधि में NH3 गैस कब गुजारी जाती है? जब इसका तापमान 500 डिग्री सेंटीग्रेड से 560 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच होता है, तब इस गैस को गुजारा जाता है। ठीक है, NH3 गैस जो होती है तब इसको हम लोग क्या करते हैं? गुजारते हैं। ठीक है, बोलो। स्टील की नॉर्मलाइजिंग के दौरान लिए गए आवश्यक सावधानी का चयन करें। तो इसमें बताओ जल्दी से, स्टील की नॉर्मलाइजिंग के दौरान लिए गए आवश्यक सावधानी का चयन करें। जल्दी से इसका आंसर सभी लोग अपने मन पे सोचो क्या हो सकता है। तो आप बोलोगे कि बिना परिसंचरण के अवयव को हवा में आवश्यक रूप से ठंडा करना। सी नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा, ये वाला सी नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, आगे आ जाओ। तापानुशीतन का मुख्य प्रयोजन क्या होता है? तापानुशीतन का मुख्य प्रयोजन क्या होता है आप सभी लोग बताओ। तापानुशीतन का मुख्य प्रयोजन क्या होता है, जल्दी से आप बताओ। तापानुशीतन का मुख्य प्रयोजन क्या होता है? मशीनीयता में सुधार करना। क्या होता है? मशीनीयता में सुधार करना। बोलो बात आपको समझ में आई, क्या होता है? मशीनीयता में सुधार करना। ठीक है, चलो आ जाओ आगे कि नॉर्मलाइजिंग क्या है, नॉर्मलाइजिंग में शीतलन निम्न में से किस माध्यम से किया जाता है? तो आप बोलोगे एयर के माध्यम से, वायु के माध्यम से किया जाता है। किस पे? कि जो हमारे पास नॉर्मलाइजिंग में शीतलन किस माध्यम से किया जाता है? तो आप बोलोगे वायु के माध्यम से किया जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का प्रयोग इस्पात में आंतरिक तनाव को कम करने और तन्यता बढ़ाने के लिए किया जाता है? तो आप सीधे से बोलोगे कि जो एनीलिंग की प्रक्रिया होती है इसके द्वारा। किसके द्वारा? एनीलिंग की प्रक्रिया के द्वारा। किसके द्वारा? एनीलिंग की प्रक्रिया के द्वारा। पदार्थ को अतप्त रूपण के पश्चात तनाव को दूर करने के लिए निम्नलिखित प्रक्रिया करते हैं। तनाव को दूर करने के लिए सेम वही पीछे वाला रिपीट किया। देखो तन्यता या तनाव को कम करने के लिए क्या करेंगे? एनीलिंग करेंगे। तो यहाँ पे भी वही पूछा है, तनाव को दूर करने के लिए आप तो सीधे से बता दोगे अनीलिंग। ठीक है, क्या बता दोगे? सीधे से बता दोगे अनीलिंग बता दोगे। आगे आ जाओ, अड़तीस नंबर पे आप लोग आ जाओ। अड़तीस नंबर पे क्या होगा? कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का उपयोग स्टील की संरचना को परिष्कृत करने में किया जाता है? क्या होगा कि कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का उपयोग स्टील की संरचना को परिष्कृत करने में किया जाता है? जल्दी से आप बताओ किसका है जो परिष्कृत करने के लिए प्रयोग किया जाता है। आप बोलोगे यहाँ से क्या होगा भाई, आपके पास बोलोगे कि नॉर्मलाइजिंग। क्या हो जाएगा? नॉर्मलाइजिंग। कौन सी ऊष्मा उपचार प्रक्रिया है जो जिसका उपयोग स्टील की संरचना को परिष्कृत करने में किया जाता है? तो आप बोलोगे नॉर्मलाइजिंग। क्या बोलोगे भाई? नॉर्मलाइजिंग आप बोलोगे। ठीक है, आगे आ जाओ, उनतालीस नंबर क्वेश्चन पे आ जाओ। तो क्या है, मृदुलता उन्नत मशीनीयता वर्धीय वर्धित तन्यता प्राप्त करने के लिए आंतरिक प्रतिबल में मुक्त एवं कण साइज को परिष्कृत करने हेतु तो इस्पात के ऊष्मा उपचार को क्या कहा जाएगा? इसमें भी आपका क्या हो जाएगा कि अनि-, अनिलन कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा भाई? अनिलन कहा जाएगा। बात आपको समझ में आ गई, क्या कहा जाएगा? अनिलन कहा जाएगा। यहाँ पीछे भी हमारे पास क्या था, पीछे नॉर्मलाइजिंग था, यहाँ पे अनिलन। आगे आ जाओ कि अनिलित स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा सपाट कार्बन स्टील का एक घटक नहीं है? तो आप क्या बोलोगे, कौन सा कार्बन स्टील का एक घटक नहीं है? तो आप बोलोगे कि फेराइट। क्या बोलोगे आप? आप बोलोगे यहाँ पे फेराइट। क्या बोलोगे भाई? फेराइट। ठीक है, एनीलिंग स्थिति में निम्न में से कौन सा सपाट कार्बन स्टील का एक घटक नहीं है? तो आप बोलोगे फेराइट। क्या बोलोगे आप? आप बोलोगे मेरे भाई फेराइट। ठीक है, आगे आ जाओ 41 नंबर पे, 41 नंबर पे आ जाओ।
ठीक है, चलो स्टील के तापानुशीतन यानी अनिलन निम्नलिखित नतीजे नहीं देता। कौन से निम्नलिखित नतीजे नहीं देता है, आप सभी जल्दी से बता दो। ठीक है, कि स्टील के कड़ेपन को बढ़ाना, क्या स्टील के कड़ेपन को बढ़ाना, ये नतीजा वो नहीं देता है। आगे आ जाओ, स्टील में तननशीलता यानी कि डक्टिलिटी उत्पन्न करने के लिए निम्न में से कौन सी प्रक्रिया की जाती है? तो आप बोलोगे तापानुशीतन की जाती है। क्या की जाती है? तापानुशीतन की जाती है। तैतालीस नंबर पे अगर हम लोग आते हैं, जंग रोधी इस्पात का अनिलन किस तापमान पर किया जाता है? तो आप बोलोगे साढ़े सात सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड, साढ़े सात सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ पे आ जाओ, तापानुशीतन एनीलिंग किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? तो आप बोलोगे कोमलता प्राप्त करने के लिए। तापानुशीतन किसके लिए? कोमलता प्राप्त करने के लिए किया जाता है। किसके लिए? कोमलता प्राप्त करने के लिए किया जाता है। ठीक है, आगे आ जाओ। सामान्य सामान्यीकरण प्रक्रिया के लिए प्रयुक्त शीतलन माध्यम वायु क्या है? इसको आप बी कर लेना, इसको आप सी कर लेना। ठीक है, तो ये सी नंबर सही हो जाएगा, वायु। बोलो भाई बात समझ गए कि नहीं? क्या हो जाएगा? वायु सही हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे आ जाओ। इस्पात प्रसारणीकरण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? इस्पात प्रसारणीकरण इसमें से किसके द्वारा किया जाता है? तो आप बोलोगे क्रांतिक तापमान के ऊपर उष्मित करके, है ना, तथा उसके पश्चात वायु प्रशीतन करके। क्या करके? वायु प्रशीतन करके। याद रखना ये भट्टी प्रशीतन नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा? वायु प्रशीतन होगा। ये भट्टी प्रशीतन वाला नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा? वायु प्रशीतन वाला मैटर होगा। क्या होगा? वायु प्रशीतन। आ जाओ आगे। प्रसामान्यीकरण यानी कि नॉर्मलाइजिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? खुरदरी घिसी हुई संरचना को कम करना। क्या है? खुरदरी घुसी हुई सं, क्या है? घिसी हुई संरचना को कम करना, खुरदरी या घिसी हुई संरचना को कम करना। ठीक है, 48 नंबर पे आ जाओ कि वह प्रक्रिया जिसमें स्टील को इसके कार्बन पदार्थ के आधार पर एक उपयुक्त तापमान पर गर्म और पर्याप्त समय के लिए रखा जाता है और किसी भट्टी में धीरे धीरे ठंडा किया जाता है, वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है एनीलिंग। इसे आप बी कर लेना, इसे आप सी कर लेना, ये आपका डी रहेगा, ये ए रहेगा। आपका सी नंबर सही हो जाएगा क्या? एनीलिंग। ठीक है, क्या सही हो जाएगा? एनीलिंग। संरचना की एकरूपता हेतु सूक्ष्म कण के उत्पादन तथा यांत्रिक विशेषता के निखार में मदद करने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? 49 नंबर, मदद करने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो आप बोलोगे निखार में मदद करने के लिए यानी खुरदरापन दूर करने के लिए आप बोलोगे नॉर्मलाइजिंग का प्रयोग किया जाता है। एनेलिंग का मुख्य उद्देश्य, ये शायद दोबारा से उठ, रिपीट हुआ, मशीनीकरण में सुधार करना। एलिनिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? मशीनीकरण में सुधार करना होता है। तो ये हीट और ट्रीटमेंट के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपको पूरे के पूरे 50 क्वेश्चन करा दिए गए हैं। इसी बेसिस पे आप तैयारी करते रहो। थ्योरी आप सभी लोगों ने पढ़ रखी है, इसलिए सीधे से प्रैक्टिस कराई जा रही है, थ्योरी की चर्चा नहीं की जा रही है। थ्योरी के लिए हम लोग इस बार के एग्जाम के बाद बढ़िया से एक बैच लेके आएंगे, कंप्लीट थ्योरी पढ़ेंगे हर एक वनडे एग्जाम के लिए। ठीक है, तो हमारे साथ सभी लोग चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और हमारे साथ सभी लोग जुड़ जाएंगे। ठीक है भाई, तो चलिए आज की क्लास में इतना ही। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, The Solution Institute करके आपको मिल जाएगा। ठीक है, ठीक है भाई, बात समझ गए। तो चलिए दोस्त, आज की क्लास को हम लोग यहीं तक रखते हैं। आगे की जो भी बातें हम लोग आगे करेंगे आपको सत्रहवीं क्लास पे, है ना। आगे के क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के उठाएंगे, जो भी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा। ठीक है भाई, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।